हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने techno pova 5 Pro Android mobile phone में अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले व्हाट्सएप को उंगली से दबा के रखना है। एक छोटा सा पेज आता है, इसमें ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। इस पेज में आपको स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन टैप करना है। इस पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका एक कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फोन में फाइल का ऐप मिलता है, गूगल फाइल का यह ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम। इसके ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें ऐप इन्फो पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है, तो आपको इस वाले पेज में नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका एक कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपका व्हाट्सएप अगर अपडेट नहीं है तो इसे अपडेट करना है। कैसे करेंगे, देखिए मोबाइल फोन का प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सर्च बार में व्हाट्सएप लिख के आपको सर्च करना है, ठीक है। तो आपका ये व्हाट्सएप आता है। व्हाट्सएप के सामने ये जो ओपन लिखा हुआ है, ओपन की जगह अगर यहाँ पे अपडेट लिखा हुआ रहता है तो उसे अपडेट पे टैप करके व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको सिस्टम अपडेट लिखना है, ठीक है। आपको नीचे सिस्टम अपडेट का ही ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे erase all data factory reset का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन दोबारा टैप करना है। इससे आपका फोन जब रीसेट हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उस डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।